नमस्कार, मैं हूँ सर्वेश पुरोहित। हम इस वक्त हैं राकेश शुक्ला, जो कि कैबिनेट मंत्री का दर्जा अभी मिला है उनको मोहन सिंह यादव की गवर्नमेंट में, मोहन सिंह यादव की सरकार में। और आज हम यहाँ उनके ग्वालियर स्थित दर्पण कॉलोनी बंगले पर है। हमारे साथ उनकी फैमिली के बेटी हैं, बहू हैं, दामाद हैं। किस तरीके से यहाँ खुशियाँ मनाएँगे, जानकारी आपको कब लगा पता चला कि आपके पापा मंत्री बन रहे हैं, कब जानकारी मिली आपको, किस तरीके से आज जो मंत्री बने उसकी आपने सेलिब्रेट किया खुशी को?
अ, मुझे सुबह तक कोई जानकारी नहीं थी। मैं मेरे बच्चे के मुंडन संस्कार में गई हुई थी और जैसे ही मुझे खबर मिली मैं वहाँ से आई। फिर मैंने यहाँ माता के आ, माता से आशीर्वाद लिया, उनको बहुत धन्यवाद दिया। ये सब ईश्वर की कृपा है जो पार्टी के वरिष्ठ नेतृत्व ने इतना विश्वास दिखाया है मेरे पिताजी के ऊपर और उनको इतना बड़ा दायित्व दिया है। बहुत खुशी की बात है, महगांव की जनता का आशीर्वाद मिला है उनको और उपहार के रूप में पार्टी ने भी जनता के लिए बहुत बड़ी सौगात दी है महगांव के लिए।
बिल्कुल, पार्टी सौगात दी। हम आपको बता दें, जो राकेश शुक्ला जी की ये बेटी हैं, डॉक्टर हैं नेहा, और दामाद भी डॉक्टर हैं। आप लोग कौन से उसके डॉक्टर हैं, कौन से उसमें?
जी, मैं बाल एवं शिशु रोग विशेषज्ञ हूँ।
जी जी।
अभी क्लास वन में मेरी पोस्टिंग हुई है मुरैना जिला जिला चिकित्सालय में। और जैसे नेहा शुक्ला ये चरण एवं गुप्त रोग विशेषज्ञ हैं, अभी अपनी यहाँ पे निजी प्रैक्टिस कर रही हैं।
जी, किस तरीके से आप आ, आज आपको जानकारी लगी कैबिनेट मंत्री का दर्जा मिला है तो कैसा लग रहा है?
काफ़ी हर्षोल्लास का विषय है, बहुत खुशी हुई। हम लोग तो अभी जैसे उसने बताया कि हम लोग मुंडन के संस्कार कार्यक्रम में थे, जैसे ही पता चला कार्यक्रम खत्म करके यहाँ पे सबसे पहले माता रानी के माथा टेका, जो उनका बहुत आस्था का विषय रहा है मेरे ससुर साहब का कि हमेशा सब कुछ वो माता रानी पे छोड़ते हुए चलते हैं। इसलिए सब प्रथम हमने माता रानी की पूजा करी, फिर आपस में हमने मिठाई बांटी और अभी हम सबका इंतजार कर रहे हैं जो यहाँ पे आ रहे हैं। और साथ ही साथ परिवार के सारे सदस्य जिन जिन ने मतलब जो जो अपनी मन्नत मांग रखी थी सब अपने निश्चित जगह पे हैं। जैसे चाचा जी हमारे जो राजेश शुक्ला जी हैं, वो भी दंडवत परिक्रमा कर रहे हैं गिरिराज जी की, उन्हीं के साथ एक और चाचा है हमारे दिनेश चाचा जी। तो सब सब अपनी अपनी अलग अलग जगह बटे हुए हैं। हम लोगों को दायित्व दिया गया है कि यहाँ पे जो लोग आएंगे उनका स्वागत करना है, उन लोगों को रिसीव करना है, उनको मिठाई खिलानी है।
इस तरीके से बताया कि सभी के पास में जिम्मेदारियां थी। दो जो राकेश शुक्ला के दो भाई हैं छोटे, वो गिरिराज जी में एक दंडवत परिक्रमा कर रहे हैं और एक उनके साथ हैं दिनेश, और एक भाई छोटे उनके साथ में भोपाल में है, बच्चे वही हैं। लेकिन ग्वालियर का जो जुम्मा था, ग्वालियर में आने वालों का जिसका स्वागत करना था, लोगों से बधाई लेना थी, वो जुम्मा उनकी दोनों बहुओं पे छोड़ रखा था। यह जानकारी लगी ससुर साहब की आपकी कैबिनेट मंत्री बने, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है और हम लोगों को जानकारी मिली थी कल रात को मिली थी, कॉल आया था उस पर, उसके बाद हमें जानकारी मिली और फिर हम मम्मी जी का जाना हुआ। हम लोगों को जिम्मेदारी दी गई कि घर को संभालो, घर में लोग आ रहे हैं, उन्हें मिठाइयाँ खिलाओ सबको। तो पापा जी को ये पद मिलने पर, कैबिनेट मंत्री बनने पर बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ मैं। माता रानी जी, माता रानी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। उन्होंने जो
तो सबसे पहले आपके नंद और मतलब बहनोई साहब आए बधाई देने।
हाँ जी, दीदी और जीजा जी दोनों आए हैं, मिठाई लेते हुए आए हैं, मिठाई खिला रहे हैं, हम भी उन्हें खिला रहे हैं, वो भी हमें खिला रहे हैं। जी।
आपको कैसा लगा?
मुझे बहुत अच्छा लगा, सब माता रानी की कृपा है। हमारे घर में सब माता रानी का आशीर्वाद है और हम काफ़ी दिनों से इस इस दिन का इंतज़ार कर रहे थे। और जैसे ही रात में सबको खबर मिली कि पिताजी का ये कैबिनेट मंत्री बनने का है, तो हमने तुरंत तैयारियाँ शुरू कर दी। उसके बाद माँ और घर के सब बड़े-बड़े लोग चले गए और सबको, हमारे पूरे परिवार को मेरी ओर से सबको बहुत-बहुत बधाई।
बिल्कुल पूरे परिवार को बहुत बहुत बधाई जिस तरीके से ये दोनों बहुएँ बेटी। आपको लगता था जब राजनीति शुरू हुई पापा को कि इस तरीके से कैबिनेट बीच में कई दौर आए, पार्टी को भी छोड़ना पड़ा और दूसरी पार्टी से चुनाव लड़े, काफी कम वोट आए, तो ये उसके बाद ऐसा कैबिनेट मंत्री जीतना अच्छे वोटों से क्या लग रहा है?
जब पापा पहली बार विधायक बने तब मैं बहुत छोटी थी और मैं नहीं जानती थी कि विधायक और एमएलए सब होता क्या है। फिर 2003 में वो इलेक्शन हार गए, तब तक जब वो 2008 का चुनाव जीते तब मुझे पता लगा कि एक्चुअली <laughs> ये एमएलए बनना और politics होती क्या है। तो तब था बहुत उम्मीद कि पापा शायद मिनिस्टर भी बनेंगे जब तक मैं थोड़ी समझ, पर फिर वो नहीं बने उसमें। फिर 2013 में टिकट कटा और दूसरी पार्टी से चुनाव लड़े, फिर पार्टी ज्वाइन की। उसके बाद 2018 में हम सबको बहुत उम्मीद थी कि वो आ, मतलब निश्चित तौर पर जीतेंगे, पर शायद ईश्वर की इच्छा नहीं थी। लेकिन इस बार आ, हम लोग को कहीं ना कहीं ये लगता था कि कैसे होगा, क्या होगा, क्योंकि कोई स्टैंडिंग एमएलए है उसका टिकट कटेगा। लेकिन हम लोग को माता रानी पर बहुत भरोसा था कि एक बार पापा का कट सकता है तो किसी का भी कट सकता है टिकट। तो तो बस माता रानी का आशीर्वाद है कि उन्होंने मतलब आ, हर तरह से सारे आ, हर तरह से पापा के ऊपर बहुत ज़्यादा कृपा की है। और बस उन और महगांव की जनता ने जो पापा के ऊपर विश्वास जताया है फिर से कि हम इनको एक बार मौका देंगे तो फिर आ, हमारे महगांव का विकास होगा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उसके लिए महगांव की जनता का बहुत बहुत आभार। सबसे पहले तो ईश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद। और आज वो दिन देखने को मिल रहा है तो बहुत खुशी हो रही है। शब्द बहुत कम है एक्सप्रेस करने के लिए, बहुत ज़्यादा है तो कहने के लिए भी बस इतना ही है।
बिल्कुल ईश्वर का भी धन्यवाद दे रहे हैं, महंगाओं की जनता के लिए भी धन्यवाद दे रहे हैं। हम अपने MP Tak के दर्शकों को बता दें कि 98, 98 में पहला चुनाव Rakesh Shukla लड़े थे महंगाओं से, वो जीते थे। उसके बाद 2008 में इस बार तीसरी बार वो विधायक बनकर कैबिनेट मंत्री बने। दो बार वो चुनाव भी हारे, 2013 में और 18 में। मैं यहाँ बता दूं कि इनके बाबा आपके शिव कुमार शुक्ला भी चुनाव पहले लड़ चुके हो, काफी अच्छा नाम महंगाओं से है उनका भी।
हाँ हाँ, मेरे दादाजी शिव कुमार शुक्ला जी आ, वो वकील थे पेशे से, लेकिन उन्होंने दो इलेक्शन लड़े थे और वो बहुत कम मार्जिन से लोकसभा का इलेक्शन हारे थे। उन्हीं के आ, मतलब जो उनका politics का करियर था वो पापा ने मेरे आगे बढ़ाया। उनके आ, उनको जो 98 में जो जनता का आशीर्वाद मिला था वो मेरे दादाजी की बदौलत ही था कि उनका जो नाम था और जो वो नहीं जीत पाए थे मेरे दादाजी फिर 97 में एक्सपायर हो गए, तो उनको वो मौका नहीं मिल पाया कि वो जनता की सेवा कर पाए जीत के, लेकिन वो जो पापा के ऊपर विश्वास जताया वो फिर आगे अभी तक है।
ठीक है, अप्स एंड डाउन सबके <laughs> राजनीति में आते हैं। पापा के भी आए, अभी हम दस साल बाद पापा के मौका मिला है कि वो विधायक बने, फिर मंत्री बने। अब आगे फिर ईश्वर की कृपा बनी रहेगी।
बिल्कुल, बाबा के जो पद चिन्हों पे आगे चले हैं चुनाव लड़कर और आज कैबिनेट मंत्री का एक परिवार को मान सम्मान दिया है। हमारे साथ आज ये राकेश शुक्ला जी का परिवार। सर्वेश पुरोहित, MP Tak, ग्वालियर।